नमस्कार विद्यार्थियों, मैं आपको बीए भाग प्रथम का दूसरा प्रश्न पत्र प्रतिनिधि भारतीय राजनीतिक विचारक में तिलक के राजनीतिक चिंतन के बारे में बताना चाहूँगी। बाल गंगाधर तिलक अठारह सौ नवासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सदस्यता इन्होंने प्राप्त की थी। इसी समय से उनके राजनीतिक विचारों का क्रम भी प्रारंभ हुआ। सन अठारह सौ नवासी चौरानवे के वर्षों में तिलक भी उदारवादी विचारधारा के समर्थक थे। उन्होंने इन वर्षों में कांग्रेस के उदारवादी कार्यक्रम और मार्ग का समर्थन किया और वे इस बात को स्वीकार करते थे कि कांग्रेस ने अपनी संवैधानिक नीति तथा प्रस्तावित सुधारों की मांग से अनेक उपलब्धियाँ प्राप्त की हैं। कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में उन्होंने कहा था कि उनका लक्ष्य शासन को दुर्बल बनाना नहीं है, लेकिन उनके राजनीतिक और सामाजिक चिंतन का मूल आधार उदारवादियों से भिन्न था। इसलिए वे अधिक समय तक उदारवादी विचारधारा के साथ जुड़े नहीं रहे और सन अठारह से उनके राजनीतिक चिंतन में परिपक्वता आई और ब्रिटिश सरकार के भारत विरोधी कार्यों तथा स्वयं के राष्ट्रवादी विचारों ने उन्हें उदारवादियों से अलग कर दिया। उनके राजनीतिक चिंतन की बहुत सारी बातें हैं जिनमें तिलक का राष्ट्रवाद या तिलक का स्वराज्य के बारे में क्या विचार था। तिलक के मूलतः उन्होंने स्वदेशी को अपनाया या स्वदेशी अपनाने की बात कही कही थी। बहिष्कार, निष्क्रिय प्रतिरोध और राष्ट्रीय शिक्षा, इन सब के बारे में विस्तार पूर्वक अपने विचार तिलक ने रखे। तो सबसे पहले यदि हम बात करें राष्ट्र के राष्ट्रवाद के बारे में तिलक के विचारों को, तो वो पुनरुत्थानवादी और पुनर्निर्माणवादी थे। उन्होंने वेदों तथा गीता से आध्यात्मिक शक्ति एवं राष्ट्रीय उत्साह ग्रहण करने का संदेश दिया और बतलाया कि भारत को प्राचीन परंपराओं के आधार पर ही आज के भारत के लिए स्वस्थ राष्ट्रवाद की स्थिति को प्राप्त किया जा सकता है। इस प्रसंग में अपने विचार व्यक्त करते हुए मराठा में भी उन्होंने लिखा कि सच्चा राष्ट्रवाद पुरानी नींव पर ही निर्माण करना चाहता है, जो सुधार पुरातन के प्रति घोर असम्मान की भावना पर आधारित है, उसे सच्चा राष्ट्रवादी रचनात्मक कार्य नहीं समझता। हम अपनी संस्थाओं को ब्रिटिश ढांचे में नहीं ढालना चाहते। सामाजिक तथा राजनीतिक सुधार के नाम पर हम उनका अराष्ट्रीकरण नहीं करना चाहते। तो इस तरह तिलक ने भारतीयों में ये भावना उत्पन्न करने का बहुत प्रयास किया कि उन्हें गीता और वेदों के महान संदेशों में नई शक्ति और नई चेतना ग्रहण करनी चाहिए। ऐसा करने पर ही भारत वह आध्यात्मिक शक्ति प्राप्त कर सकेगा जिसके बल पर ब्रिटिश नौकरशाही से टक्कर लेकर स्वराज्य प्राप्त किया जा सकेगा। सुधारों के नाम पर प्राचीनता का अनादर करना राष्ट्रीयता के पतन का प्रतीक है।
उनकी मान्यता ये भी थी कि राष्ट्रवाद एक आध्यात्मिक और मनोवैज्ञानिक धारणा है। उनका कहना था कि प्राचीन काल में आदिम जातियों के मन में अपने कबीले के प्रति जो भक्ति भावना विद्यमान थी, उसी का आधुनिक नाम राष्ट्रवाद है। इस राष्ट्रवाद का संबंध तीव्र संवेगों तथा अनुभूतियों से होता है। प्राचीन काल में जो आत्मिक प्रभाव और लगाव एक क्षेत्र विशेष तक सीमित थे, वे अब राष्ट्रवाद के अंतर्गत संपूर्ण राष्ट्र में व्याप्त हो गए हैं, जिसके परिणाम स्वरूप आज राष्ट्रवाद की भावना किसी क्षेत्र विशेष के प्रति नहीं, अपितु समूचे राष्ट्र के प्रति अनुभव की जा सकती है। तिलक की यह भी मान्यता थी कि जो राष्ट्रवाद राष्ट्रीय एकता पर आधारित होता है, वही सच्चा और स्वस्थ राष्ट्रवाद है। उनके अनुसार विचारधाराओं, जातीय भेदों, अस्वस्थ मत मतांतरों आदि के परिणाम स्वरूप देश में राष्ट्रीयता की भावना उस तीव्र गति से नहीं पनप पाती, जिस तेज़ी से यह समान भाषा, समान धर्म और समान संस्कृति वाले देश में पनप सकती है। और इसी कारण उन्होंने भारत की राष्ट्रीय एकता के लिए मनोवैज्ञानिक और आध्यात्मिक तत्वों पर अधिकाधिक जोर दिया था। तिलक के प्रत्येक कार्य और प्रत्येक भाषण में एकता की भावना हमें दिखाई देती है, वह चाहे धार्मिक भाषण हो, चाहे राजनीतिक हो या फिर सामाजिक। तिलक ने भारत की एकता की स्थापना का मार्ग बताते हुए कहा कि भारत में विद्यमान विभिन्न पंथ, वैदिक धर्म की शाखाएँ और प्रशाखाएँ हैं। यदि ये बात ध्यान में रखी जाए और हम विभिन्न मतों के बीच एकता स्थापित करने का प्रयत्न करें तो यह एक महान शक्ति बन सकती है। जब तक आपस में भेद हैं और हम विभाजित है, तब तक एक मत दूसरे से सामंजस्य और एकता का अनुभव नहीं करता। हम हिंदुओं के रूप में आगे नहीं बढ़ सकते। उन्होंने गणपति उत्सव, शिवाजी उत्सव मनाना शुरू किए। उन्होंने केसरी में लेख लिख लिख कर गणपति पूजा की तुलना यूनान के ओलंपियन और पिथियन उत्सव से की। तो तिलक ने राष्ट्रीय उत्सव, राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय ध्वज आदि आदि देशवासियों के संवेगों और भावों में तीव्रता लाते हैं और उन्हें सोने नहीं देते, यानी सुस्त नहीं होने देते। इसे राष्ट्रवाद के प्रतीकात्मक प्रदर्शन की संज्ञा भी दी जाती है। तिलक के संपूर्ण राजनीतिक चिंतन का आधार स्वराज्य रहा है।
तिलक ने प्राचीन भारतीय दर्शन का बहुत ही गहरा अध्ययन किया था, जिसका आधारभूत सिद्धांत था धर्मराज्य। धर्मराज्य का अभिप्राय एक राजनीतिक व्यवस्था से है जो धर्म पर आधारित हो और जिसका उद्देश्य धर्म का रक्षण तथा पोषण हो। स्वराज्य इस धर्म राज्य की एक आवश्यक स्थिति है। इस प्रकार स्वराज्य तिलक के लिए एक नैतिक आवश्यकता थी। प्रत्येक भारतीय का धर्म अर्थात कर्तव्य भी था। इसलिए उन्होंने घोषित किया कि स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे। तिलक के इस मूल मंत्र का महत्व भली भांति समझने के लिए हम इसकी तुलना दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता और गोपाल कृष्ण गोखले जैसे उदारवादी नेताओं की स्वराज संबंधी धारणा से कर सकते हैं। उदारवादी नेता स्वराज्य की मांग ब्रिटिश नागरिक होने के नाते ब्रिटिश उपनिवेशों के नमूने पर करते थे। उन्होंने अपनी प्रेरणा ब्रिटिश इतिहास तथा संस्थाओं से प्राप्त की थी। तिलक की प्रेरणा का स्रोत प्राचीन भारतीय राजनीतिक दर्शन था, जिसमें स्वराज्य को व्यक्ति का धर्म बतलाया गया और इस प्रकार उनके स्वराज्य की धारणा भारतीय संस्कृति का परिणाम थी। तिलक के अनुसार स्वराज्य एक ईश्वरीय गुण है। विदेशी साम्राज्यवाद राष्ट्र की आत्मा का ही हनन कर देता है, इसलिए उन्होंने विदेशी साम्राज्यवाद के विरुद्ध संघर्ष और भारत के लिए स्वराज्य की घोषणा की। जेएस मिल ने राष्ट्रीयता की जो परिभाषा दी थी, तिलक उससे सहमत थे और सन 1919 तथा 1920 में उन्होंने विल्सन की आत्मनिर्णय की धारणा को स्वीकार करते हुए भारत में इसके व्यावहारिक प्रयोग की मांग की थी। वस्तुतः तिलक का राष्ट्रवादी दर्शन आत्मा की सर्वोच्चता के वेदांतिक आदर्श और मैजिनी, बर्क, मिल तथा विल्सन की धारणाओं का समन्वय था। इस समन्वय को तिलक ने स्वराज्य शब्द द्वारा व्यक्त किया। स्वराज्य से तिलक का जो अर्थ था वो कुछ भिन्न था और उन्होंने सन 1916 के पूर्व तक स्वराज्य से तिलक का आशय देश के लिए पूर्ण स्वाधीनता की ऐसी स्थिति से था जिसमें ब्रिटिश सम्राट के लिए कोई स्थान नहीं हो सकता था। लेकिन 1916 में उन्होंने स्वराज्य की अपनी धारणा को तत्कालीन परिस्थितियों में अधिक समयानुकूल और व्यवहारिक बना लिया। होम रूल आंदोलन के अंतर्गत 31 मई 1916 को अहमदनगर में स्वराज्य पर अपने पहले भाषण में उन्होंने कहा कि स्वराज्य से अभिप्राय केवल यह है कि भारत के आंतरिक मामलों का संचालन और प्रबंध भारतवासियों के हाथों में हो। हम ब्रिटेन के राजा सम्राट को बनाए रखने में विश्वास करते हैं। उनके ये विचार उनके यथार्थवादी दृष्टिकोण का परिचय देते हैं।
तिलक ने अपनी पूर्ण धारणा अथवा पूर्ण स्वाधीनता की आकांक्षा का परित्याग नहीं किया था, वरन तत्कालीन परिस्थितियों को देखते हुए ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत स्वराज्य का व्यावहारिक सुझाव उन्होंने दिया। यह पूर्ण स्वाधीनता की दिशा में पहला महत्वपूर्ण कदम था। उनके द्वारा इस स्थिति को अपनाए जाने का कारण यह भी था कि स्वराज्य की मांग को राजद्रोह से अलग किया जा सके और देश की जनता को स्वराज्य के लिए संगठित किया जा सके। वे जानते थे कि स्वराज्य का संदेश प्रसारित करने के लिए उनका जेल से बाहर रहना आवश्यक था, जिससे वे जनता को जागरूक, संगठित और स्वतंत्रता के संघर्ष के लिए प्रेरित कर सकें। तिलक स्वराज्य के साथ अपने देश के लिए ऐसी शासन व्यवस्था के पक्षधर भी थे जिसमें शासन के सभी अधिकारी और कर्मचारी जनता के प्रति सचेत रहें तथा कार्यपालिका के अधिकारी और कर्मचारी स्वयं को जनता के प्रति उत्तरदायी समझे। तिलक का विश्वास था कि राज्य का अस्तित्व जनगण के कल्याण और सुख के लिए होता है और इस आधार पर स्वराज्य का आशय था कि अंतिम सत्ता जनता के हाथ में हो। इसी आधार पर उन्होंने कहा भी था कि भारतीय रियासतों में भारतीय शासक होते हुए भी स्वराज्य नहीं है। तिलक भारतीय शासन प्रणाली में मूलभूत परिवर्तन भी चाहते थे और वो ये चाहते थे कि स्वराज्य की धारणा मुख्यतः शासन चलाने वाले व्यक्तियों से नहीं, वरन शासन के मूल प्रयोजन से अधिक संबंधित है। और हम सभी जानते हैं कि तिलक के लिए स्वराज्य विचार मात्र नहीं था, यह उनका धर्म, उनका जीवन और उनका प्राण था। उदारवादी नेता स्वराज्य का उल्लेख तो करते थे, लेकिन न तो उन्होंने गुलामी के अपमान को तिलक जैसी गहराई के साथ अनुभव किया था और न ही वे तिलक के समान स्वराज्य के लिए सर्वस्व रूप में समर्पित समर्पित ही थे। तिलक का समस्त राजनीतिक चिंतन स्वराज्य पर केंद्रित है, ये हम सभी जानते हैं, और स्वराज्य समस्त सामाजिक व्यवस्था का आधार और राष्ट्रीय प्रगति का मूल तत्व है। वे मानते थे कि स्वराज्य के अभाव में कोई औद्योगिक प्रगति नहीं हो सकती, कोई राष्ट्रीय शिक्षा नहीं हो सकती और ना ही कोई सामाजिक सुधार हो सकता है। यदि एक बार राजनीतिक सत्ता जनता के हाथों में आ जाए तो यह अन्य उद्देश्यों को भी सुगमतापूर्वक पूरा कर सकती है। तिलक जब अर्धचेतनावस्था में मृत्युशैया पर थे, तब भी उनके अंतिम शब्द यही थे कि यदि स्वराज्य न मिला तो भारत समृद्ध नहीं हो सकता। स्वराज्य हमारे अस्तित्व के लिए अनिवार्य है।
उन्होंने कहा, मैं जिस स्वराज्य की मांग कर रहा हूँ, वह केवल हिंदुओं के लिए, मुसलमानों के लिए अथवा किसी वर्ग विशेष के लिए नहीं होगा। भारतीय जनता की समस्याओं को हल करने की यह एक औषधि है, वास्तविक सत्ता। जब यह औषधि हमें प्राप्त हो जाएगी, तब यदि हमसे आपस में कोई मतभेद होंगे तो हम उन्हें स्वयं सुलझाने में समर्थ होंगे। अपने विवादों को स्वयं हल करने की शक्ति हम चाहते हैं। और इस तरह तिलक के संबंध में यह महत्वपूर्ण बात है कि तिलक ने न केवल स्वराज्य का नारा दिया, वरन तप, त्याग, समर्पण और निष्ठा के साथ जीवन के इस एकमात्र आदर्श की ओर बढ़े। उनके कार्यों का बाहरी स्वरूप चाहे जो भी रहा हो, प्रत्येक कार्य का लक्ष्य देश के लिए स्वराज्य ही था। और इसी स्वराज्य की जब धारणा को वो अपने मन से स्वीकार करते हैं, उसे पाना चाहते हैं, इसी संदर्भ में चिता, चिंतामणि ने एक महत्वपूर्ण बात कही थी कि स्वतंत्रता प्राप्ति उनके जीवन का चरम लक्ष्य था और अपने समकालीन राजनीतिज्ञों में उन्होंने इसके लिए सबसे अधिक कष्ट सहन किए। बम्बई के गवर्नर ने भारत मंत्री को अपने पत्र में लिखा था कि तिलक मुख्य षड्यंत्रकारियों में से है या सबसे मुख्य षड्यंत्रकारी है। उसने भारत में ब्रिटिश शासन की सब कमजोरियों का बड़ा सावधानी के साथ अध्ययन किया है। उसके गणपति उत्सव, शिवाजी उत्सव, पैसा निधि और राष्ट्रीय स्कूल, इन सब का एक ही उद्देश्य है कि भारत से ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंका जाए और स्वराज्य को अपनाया जाए या स्वराज्य को प्राप्त किया जाए। धन्यवाद।